हेलो बच्चों, हमने अपनी एक वीडियो में पढ़ा था स्ट्रक्चर ऑफ anther, ठीक है, किस anther की स्ट्रक्चर क्या होती है और उसके अंदर pollen grain की फॉर्मेशन कैसे होती है। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कि pollen grain की स्ट्रक्चर क्या होती है और pollen grain से male gametophyte की फॉर्मेशन कैसे होती है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। pollen grains को माइक्रोस्पोर भी बोलते हैं। किसी जगह पे pollen grain लिखा होगा या किसी जगह माइक्रोस्पोर लिखा होगा, दोनों चीजें एक ही है। ठीक है, pollen grain हैप्लॉइड होता है, यूनिसेलुलर बॉडी होता है और उसमें सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। देखो, सभी को पता है कि anther के अंदर पोलन सैक होते हैं। ठीक है, पोलन सैक के अंदर पहले माइक्रोस्पोर मदर सेल्स बनते हैं जो कि डिप्लॉयड होते हैं, फिर माइक्रोस्पोर मदर सेल्स में डिवीजन होती है और उनसे pollen grain बनते हैं जो हैप्लॉइड होते हैं। ठीक है, तो pollen grain की स्ट्रक्चर, ये जो डायग्राम है ये pollen grain का डायग्राम है। अब क्या होता है कि डिफरेंट प्लांट्स में, ठीक है, जो डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज होती है प्लांट्स में, उसमें जो आउटर लेयर होती है ना वो स्पाइनी भी हो सकती है, उस पर रिजेस भी प्रेजेंट होते हैं, ये प्लांट की स्पीसीज पे वेरी करता है। ठीक है, अब है कि जो साइटोप्लाज्म होता है ये दो लेयर से सराउंडेड होता है, ये बीच में साइटोप्लाज्म है, इसमें ये दो लेयर से सराउंडेड है। जो आउटर लेयर होती है उसे हम बोलते हैं एक्साइन। ठीक है, आउटर लेयर जो होती है वो थिक होती है और वैक्सी लेयर होती है। जो वैक्सी लेयर होती है ये क्यूटीन की बनी होती है और जो क्यूटीन भी होता है वो एक स्पेशल क्यूटीन होता है जिसको हम बोलते हैं स्पोरोपोलेनिन। अब इस स्पोरोपोलेनिन इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये रेजिस्टेंट टू केमिकल होता है and resistant to biological decomposition. इसके ऊपर किसी भी केमिकल का कोई असर नहीं होता और बायोलॉजिकल डिकम्पोजिशन मतलब जो पैथोजेंस होते हैं वो इसको इजीली अटैक नहीं कर सकते। ठीक है, नेक्स्ट है इनर लेयर। जो इनर लेयर होती है उसे हम बोलते हैं एंटाइन। एंटाइन इनर लेयर होती है और ये थोड़ी सी पतली भी होती है और ये पेक्टोसेल्यूलोज की बनी होती है। ठीक है, नेक्स्ट टर्म है जर्म पोर। जर्म पोर क्या होता है, जो एक्साइन आउटर लेयर है एक्साइन, उस पे कहीं कहीं जो एरिया है वो पतला होता है, मतलब थिन होता है। ठीक है, जो वो थिन एरिया होता है ना उसको हम बोलते हैं जर्म पोर। अब इस जर्म पोर का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है male gametophyte के फॉर्मेशन में, ये हम अपनी वीडियो में अभी आगे देखेंगे। अभी हमने pollen grain की स्ट्रक्चर पढ़ी थी, ठीक है, जो pollen grain की फॉर्मेशन थी वो anther के अंदर ही हो रही थी। अब है male gametophyte की फॉर्मेशन कैसे होती है और male gametophyte होता क्या है। देखो, male gametophyte की फॉर्मेशन यानी कि जो डेवलपमेंट हो रही है, होती है, वो दो स्टेजेस में होती है, जिसको बोलते हैं pre pollination development and post pollination development. जो प्री pollination डेवलपमेंट है ये भी anther के अंदर ही होती है, ठीक है। अब इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखो ये डायग्राम है pollen grain का, ठीक है। pollen grain को माइक्रोस्पोर भी बोलते हैं। माइक्रोस्पोर में माइटोटिक डिवीजन हुई। माइटोटिक डिवीजन की वजह से दो सेल बनी, vegetative cell and generative cell. Diagram में देखिए ये वेजिटेटिव सेल है एंड ये जनरेटिव सेल है। वेजिटेटिव सेल को ट्यूब न्यूक्लियस भी बोलते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, जब vegetative cell and generative cells बनी तो इन दोनों इन दोनों के बीच में कैलोज की फॉर्मेशन हुई, ठीक है। कैलोज की फॉर्मेशन हुई ताकि इन दो सेल्स को सेपरेट किया जा सके। अब क्या हुआ, जो कैलोज था वो इतना ज़्यादा स्प्रेड हो रहा था, इतना ज़्यादा इंक्रीज हो रहा था साइज में कि ये इंटाइन के पास पहुंच गया। जो इनर लेयर है इंटाइन उसके पास पहुंच गया। इंटाइन ने क्या किया, इस लेयर को डिसॉल्व कर दिया, रप्चर कर दिया। अब कैलोज जो लेयर थी वो हट गई, ठीक है। तो क्या हुआ, जनरेटिव सेल भी यहाँ साइटोप्लाज्म में आ गई और ये वेजिटेटिव सेल ऑलरेडी प्रेजेंट थी, ठीक है। अब इनके बीच में कैलोज की कोई लेयर नहीं है। उसके बाद क्या हुआ कि अब ये टू सेल्ड स्टेज होगी ना, देखो वेजिटेटिव सेल है एंड जनरेटिव सेल है। अब इस टाइम पे इस pollen grain को बोलेंगे टू सेल्ड pollen grain, ठीक है। और ये मैच्योर anther में ही प्रेजेंट है अभी। जब ये टू सेल्ड स्टेज पे पहुंच जाता है pollen grain, उस टाइम पर ये anther से बाहर आ जाता है, ठीक है। जब ये pollen grain two celled stage पे पहुंच जाता है उस टाइम पर ये anther से बाहर आ जाता है। जब ये anther से बाहर आ जाता है उसके बाद की जो प्रोसेस होती है उसे बोलते हैं पोस्ट pollination डेवलपमेंट, ठीक है। यहाँ पर जो लिखा है सेम चीज जो अभी बताई है वही है। यहाँ तक की जो प्रोसेस थी, ठीक है, ये प्रोसेस यहाँ तक की जो प्रोसेस थी ये थी प्री pollination डेवलपमेंट। अब इस पॉइंट से स्टार्ट होगी पोस्ट pollination डेवलपमेंट, ठीक है। अब देखो anther से pollen grain बाहर आ गया। अब pollen grain को फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट तक पहुंचना है, स्टिग्मा तक पहुंचना है, ठीक है। तो वो कैसे पहुंचेगा, या तो किसी ना किसी एजेंट के थ्रू ही पहुंचेगा। pollination की प्रोसेस होती है ना, तो उसमें क्या होता है, जो एजेंट होते हैं ना वो pollen grain को ट्रांसफर करने का काम करते हैं, ठीक है। हमने इस पे एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी pollination का, आप जरूर देखना।
नेक्स्ट स्टेज है male gametophyte development की, वो है पोस्ट pollination डेवलपमेंट ठीक है, अब anther से pollen grain बाहर आ गया, उसका pollination हो गया। pollination के बाद क्या हुआ, ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और pollen grain पहुंच गया है स्टिग्मा पे। ठीक है, स्टिग्मा पर पहुंचने के बाद क्या हुआ कि वाटर इसने एब्जॉर्ब किया, एटमॉस्फेयर से वाटर एब्जॉर्ब किया। ठीक है, वाटर एब्जॉर्ब करने के बाद इसने जर्मिनेट होना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, यहाँ पर जो लिखा हुआ है ना ये सेम ही लिखा हुआ है जो आपको बता रहे हैं, जर्मिनेट होना स्टार्ट कर दिया। जर्मिनेट होने के बाद क्या हुआ, यहाँ पर देखिए जो इनर इंटाइन लेयर थी ना उसने बाहर आना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, अब बाहर कैसे आएगा, अब देखो जो हमने pollen grain की स्ट्रक्चर में पढ़ा था ना कि जर्म पोर प्रेजेंट होते हैं एक्साइन में, जो एक्साइन लेयर थी उसमें जर्म पोर प्रेजेंट होते हैं, वहीं से ही इंटाइन ने उस जर्म पोर को रप्चर किया और वहां से बाहर आना स्टार्ट हो गया। ठीक है, और एक ट्यूब की फॉर्मेशन कर ली। तो इस ट्यूब को बोलते हैं पोलन ट्यूब। ठीक है, यहाँ लिखा हुआ ना पोलन ट्यूब, ये पोलन ट्यूब ही है। अब क्या हुआ, जब पोलन ट्यूब डेवलप होती है, अपना साइज इंक्रीज कर रही है, तो जो ट्यूब न्यूक्लियस, ट्यूब न्यूक्लियस यानी कि जो वेजिटेटिव न्यूक्लियस था ना, ठीक है, वेजिटेटिव न्यूक्लियस को ही ट्यूब न्यूक्लियस भी बोलते हैं, वो ट्यूब न्यूक्लियस आ गया इस पोलन ट्यूब के बिल्कुल एंड में। ठीक है, हमेशा ट्यूब न्यूक्लियस पोलन ट्यूब के एंड में ही प्रेजेंट होता है। ठीक है, उसके साथ साथ ही क्या होता है, जो ये जनरेटिव न्यूक्लियस होता है ये डिवाइड होता है, डिवाइड होने के बाद दो मेल गैमेट बना देता है। ठीक है, तो जो ये वाला डायग्राम है, ये जो स्ट्रक्चर है, ये है male gametophyte का डायग्राम। ठीक है, इसमें क्या है, ये पोलन ट्यूब है, फुली डेवलप्ड पोलन ट्यूब है, इसमें दो मेल गैमेट है, मेल गैमेट बने हैं जनरेटिव सेल से, ये ट्यूब न्यूक्लियस है, ट्यूब न्यूक्लियस को वेजिटेटिव न्यूक्लियस भी बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो लिखा है ना वो सेम चीज लिखी है। तो आज हमने पढ़ा कि pollen grain से male gametophyte की फॉर्मेशन कैसे हुई। ठीक है, pollen grain में क्या था, सिर्फ एक न्यूक्लियस प्रेजेंट था, और male gametophyte में क्या है, दो मेल गैमेट है, एक ट्यूब न्यूक्लियस है, पोलन ट्यूब की फॉर्मेशन हुई। ठीक है, एक चीज यहाँ पर देखने वाली ये है कि जो पोलन ट्यूब मेल गैमेट और ट्यूब न्यूक्लियस यानी कि जो male gametophyte की फॉर्मेशन हुई है ना, ये स्टिग्मा से लेके स्टाइल के बीच में ही हुई है, ये अभी तक ओवरी तक नहीं पहुंचा है। ठीक है, ये ओवरी तक नहीं पहुंचा है, ये जो पूरी प्रोसेस थी ये स्टिग्मा से स्टाइल के बीच में ही हुई है। ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे फर्टिलाइजेशन के बारे में। ठीक है, कि जो ये मेल गैमेट होते हैं ये ओवरी में जो न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है उसको कैसे फर्टिलाइज करता है।